LSE पर चीन के साथ बड़े तनाव को लेकर शुक्रवार को कॉंग्रिस नेता राहूल गांदी ने केंद्र सरकार पर हमला किया जिसका जवाब रक्षा मंतरी राजनास सिंग और केंद्रिय मंतरी अनुराग ठाकुर समेथ बीजेपी के नेताओं ने दिया है राहूल के बियान पर देश में इस समय राहूल वर्सिस बीजेपी का महुल गर्माया हुआ है राहूल के खिलाब बीजेपी के कई नेताओं और केंद्रिय मंतरियों का गुस्सा पूट पड़ा आगे की रिपोर्ट में हम बताएंगे कि रक्षा मंत्री ने राहूल को क्या नसियत दी और अनुराग ठाकुर ने क्यों देश में 300 तरह के हतियार बन रहे हैं ये है आत्म निर्भर भारत इस बात को कहा लेकिन सबसे पहले जान लेजे कि रक्षा मंत्री राजनास सिंग ने क्या कुछ कहा है रक्षा मंत्री राजनास सिंग ने सोशल मीडिया के साथ साथ दिल्ली के प्रोग्राम में भी अपना ये बयान दिया इस दोरान राजनास सिंग ने राहूल गांदी को नसियत देते कि चाहे गलवान हो या तवांग हो भारत की सेनाओं ने जिस शौर और पराक्रम का परिचे दिया है उसकी जितनी भी प्रशनसा की जाये कम है हमने कभी भी अपोजीशन के लीडर के इंटेंशन पर कोई सवाल नहीं उठाया है पॉलिसी को लेकर हमने डिबेट नहीं की है रा राहूल गांधी ने शुकरवार को दावा किया कि चीन युद्ध की तयारी कर रहा है जबकि सरकार सुई हुई है और इस खत्रे को नजर अंदाज करने की कोशिश कर रही है उन्होंने कहा जो चीन का खत्रा है और मुझे तो वो इस पश्ट दिखाई दे रहा है और मैं इस को लेकर दो तीन साल से कह रहा हूं लेकिन केंदर सरकार उसको छिपाने की कोशिश कर रही है सरकार उसको नजर अंदाज कर रही है मगर उस खत्रे को ना तचुपाया जा सकता है और नहीं उसकी अंदेखी की जा सकती है राहूल गांधी ने आगे कहा कि चीन की पूरी तया तैयारी युद्ध की है, तैयारी कोई घुसपैट की नहीं है, तैयारी युद्ध की चल रही है। दिल्ली में फेडरेशन आफ इंडियन चैबमर्स और अफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री याने फिक्की के एन्यूल कन्वेंशन और AGM में शामिल हुए। जो समाज को सही दिशा में आगे ले जाने का काम करें उसी को राजनीती कहते हैं। किसी के इंटेंशन पर संदेय करना इसका कारण मुझे समझ में नहीं आता। अब बात कर लेते हैं केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर की उन्होंने क्या कुछ का है इस मुद्दे पर। अनुराग ठाकुर ने कहा राहूल गांदी के बयान पर मुझे हैरानी नहीं होती क्योंकि जब डोकलाम की घटना हुई थी और सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी तब भी राहूल गांदी ऐसे सवाल उठाते दिखाई दिये थे। शायद राहूल गांदी को हमारी सेना पर भरोसा नहीं है उन्होंने कहा ये 1962 का भारत नहीं है ये 2014 का भारत है प्रदान मंतरी नरेंद्र मूदी के नितरित में भारत आगे बढ़ रहा है कॉंग्रेस सरकार 10 साल तक हमारी सेना के लिए फाइटर जेट बुलिट प्रूफ ज दोरान भी पीम नरेंद्र मूदी और रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने भारतिय सेना से मुलाकात की थी राहूल गांदी के ऊपर ये सारे बयान इसलिए आ रहे हैं क्योंकि शुक्रवार को उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में चीन के मुद्दे पर ये कह दिया कि सरकार खड़े कर दिये थे कि उन्हें अपनी समझ गहरी करने चाहिए उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि चीन ने 2000 वर किलो मीटर भारतिय क्षेत्र चीन लिया है 20 भारतिय सेनिकों की हत्या कर दिया और आरोनाचल प्रदेश में हमारे जवानों को पीटा जा रहा है कानून मंत्री किरन रिजीजू ने भी चीन और सेना पर टिपणियों को लेकर राहूल गांदी पर शनिवार को निशाना साधा और कहा कि वो नकेवल भारतिय सेना का अपमान कर रहे हैं बलकि देश की छबी को भी बिगाड़ रहे हैं उन्होंने कहा कि राहूल नकेवल कॉ पार्टी के लिए समस्या हैं बलकि देश के लिए भी शर्मिंदगी का एक बड़ा कारण बन गये हैं वहीं बीजेपी प्रवक्ता गरव भाटिया ने काया मैं राहूल गांदी को बता दूं कि 1962 वाला भारत नहीं है भारत की एक इंच जमीन भी ना किसी के कबजे में है और चैचन ये शब्द का इस्तिमाल किया है गरो भाटिया ने राहूल गांदी हमारी सेना का मनोबल तूरने का काम क्यों कर रहे हैं तो चीन को लेकर अब भारत में भी सियासत गरमाती दिखाई दे रही है राहूल गांदी ने इस पर कई दंबीर सवाल खड़े किये उसके बा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें